चेयरमैन श्री राकेश दौलताबाद जी, हमारी एडिशनल चीफ सेक्रेटरी कृषि विभाग, agriculture and farmers welfare department doctor Sumita Mishra ji, HAFED के हमारे चेयरमैन श्री कैलाश भगत जी, उपस्थित हमारे विधायकगण, अधिकारीगण, कॉरपोरेट जगत से उपस्थित बहुत से बंधुगण यहाँ आए हैं, सहकारी संस्थाओं के सभी अधिकारी कर्मचारीगण, सज्जन वृंद, पत्रकार छायाकार मित्रों, आज का दिन हरियाणा सरकार के द्वारा किए जाने वाले जितने भी आयाम हैं उसमें एक नया आयाम आज हम ये जो जोड़ रहे हैं उसके लिए ये दिन हमारे सामने आया है। हरहित स्टोर ये खाली कोई एक स्टोर नहीं है, कोई एक व्यापार करने के लिए कोई केंद्र खोला ऐसा नहीं है, बल्कि हरियाणा के युवकों को रोजगार मिले इस नाते से एक नई दिशा है। हम चाहते हैं कि हरियाणा का युवक, खास करके 18 साल से और 35 साल तक का जो युवक है, वो एक भी बेरोजगार न रहे। और इसका टारगेट हमने 2024 ये टारगेट रखा है कि बेरोजगार मुक्त हरियाणा, रोजगार युक्त हरियाणा। इस नाते से बहुत सी स्कीमें चलाई जा रही हैं। ये ठीक है कि युवक की इच्छा रहती है सरकारी नौकरी प्राप्त करना, लेकिन हमें मालूम है कि सरकारी नौकरी बहुत सीमा है, उसकी लिमिटेड स्कोप है। सब युवकों को ये नौकरी नहीं मिल सकती। हर वर्ष लगभग 2 लाख युवा ये नए इस दायरे में शामिल हो जाते हैं, जिनकी आयु हर वर्ष 18 साल से ऊपर बढ़ जाती है। और सरकारी नौकरियां 15,000, 20,000, 25,000, इससे ज़्यादा तो नहीं है। तो आखिर रोजगार के अवसर पैदा करना, उस रोजगार के अवसर में कुछ कॉरपोरेट जगत है, प्राइवेट नौकरियां देता है, कुछ छोटे उद्योग एमएसएमई में भी प्राइवेट रोजगार मिलता है। लेकिन ये तो रोजगार मिलता है, हम नौकरी करते हैं। अच्छा ये है कि रोजगार लेने की तलाश में जाने की बजाय रोजगार देने वाले हम खड़े हो जाएं कि हम भी 4 लोगों को, 6 लोगों को, 10 लोगों को रोजगार दे सकें। तो इस नाते से उद्यमी बनना ये अपने आप में एक बड़ा काम है। भारत सरकार ने भी स्टार्टअप्स के लिए बहुत बड़ा काम किया कि जो नया कुछ ना कुछ काम कर सकते हैं ऐसे स्टार्टअप्स, उसी में से ये ध्यान में आया कि क्या हम नई स्टार्टअप्स की बढ़ती हुई इस दुनिया में अपने कुछ नौजवानों को ऐसा रोजगार का अवसर नहीं दे सकते कि स्वयं अपना रोजगार करें, और केवल रोजगार करें ऐसा नहीं, बल्कि जनता को ऐसी उपयोग की वस्तुएं, शुद्ध वस्तुएं, पैक्ड वस्तुएं, सर्टिफाइड वस्तुएं जो क्वालिटी में अच्छी हो, अच्छा स्टैंडर्ड उनका हो, अच्छा लेवल हो, क्योंकि खाद्य सामग्री में भी या उपयोग, दैनिक उपयोग की जो चीज़ें हैं उसके अंदर जो मिलावट की चीज़ें होती हैं या सब स्टैंडर्ड होती हैं, उसके कारण से जीवन में कई तकलीफें भी शुरू हो जाती हैं, बीमारियां शुरू होती हैं। तो हम क्या ऐसी शुद्ध सात्विक चीज़ें नहीं बना के देनी दे सकते? तो इसके अंदर बहुत सा पहले से सिस्टम चला आ रहा है। बहुत सी कंपनियां ये चीज़ें पहले करती हैं, अब वो करती हैं तो अपने ढंग से मार्केट में उसका विस्तार करती हैं, लेकिन हम लोगों ने एक, एक निश्चित उसका एक स्टोर बनाकर गांव-गांव में, शहर-शहर में, या जहां पब्लिक का ज़्यादा आना जाना, फुटफॉल ज़्यादा है, वहां पर इस प्रकार के स्टोर्स बनाकर हम लोगों तक ये चीज़ कैसे आसानी से पहुंचा सकते हैं। प्राइवेट उद्योग जगत में तो ये बहुत कुछ चल रहा है, लेकिन सरकारी सहायता से हम शुरू करें। पहले चरण में हमने विचार किया है कि 2000 स्टोर बनाएंगे, अगले चरण में हमारे कृषि मंत्री जी ने कहा कि 5000 स्टोर बनाएंगे, और ये सीमा नहीं है, जैसे जैसे इसका विस्तार होगा, जैसे डिमांड बढ़ेगी। लेकिन बेरोजगार युवक को कम से कम 15,000 रुपया, हम मानते हैं कि परिवार को चलाने के लिए न्यूनतम राशि हर परिवार की 15,000 रुपया आमदन होनी ही चाहिए, न्यूनतम। आज बहुत लोग ऐसे हैं जो 15,000 से नीचे हैं, सर्वे चल रहा है हमारा, उसमें ज्यादा ज्यादा उसकी कोई सीमा नहीं है, कोई 30,000, 40,000, 50,000, 1 लाख कमा सकता है, जितना विस्तार करेगा उस हिसाब से हो सकता है, लेकिन न्यूनतम क्या इसकी गारंटी हम दे करके आगे चला सकते हैं युवक को। तो हमने तय किया कि ऐसे स्टोर बनाओ, इतना सामान रखो। हमने मोटे तौर पर 50 कंपनियों के ऐसे सामान उपलब्ध कराने की बात कही है। प्रोडक्ट भी कितने, 500 हो जाएंगे, 180 प्रोडक्ट शुरू हो गए हैं। तो 1.5 लाख की बिक्री अगर ये कोई स्टोर कर लेता है महीने में, 10% की उसकी न्यूनतम गारंटी इनकम उसकी हो जाए तो 15,000 रुपये उसको मिलता है। एक बात और आज विचार की है, आज ही बैठे बैठे मंच पर विचार की है कि नया युवक भी उसमें प्रोत्साहित हो, उसको विश्वास बने कि हाँ मुझे काम करने के लिए आगे आना है। तो जो गरीब युवक हैं, खास करके जो हमारे परिवार पहचान पत्र में जिनकी आय 1,80,000 से नीचे है, वो अगर आकर के काम करना शुरू करते हैं तो उनको पंद्रह हजार रुपये की सुनिश्चितता कराने के लिए, अगर पंद्रह हजार रुपया पहले छह महीने में नहीं आमदन पहुंचती है, क्योंकि ये आमदन तो कंप्यूटराइज्ड है, सब पता लगता रहेगा हर महीने में कितना उसने कमाया कितना नहीं कमाया, एक एक पैसे का हिसाब हो जाएगा। इसको उसमें अनअकाउंटेड कोई सिस्टम नहीं है, सारी चीज ऑटोमेटिक मशीन के माध्यम से ही होगी। सेल्स मशीन, क्या उसको बोला हमने, पॉस, पॉइंट ऑफ सेल्स, तो पॉस मशीन के माध्यम से ही बिक्री होनी है। उसका बिल कटेगा, उसका एक एक इन्वेंट्री उसकी होगी, कितना सामान आया, कितना चला गया, कितना बाकी है, और उसके हिसाब से उसको ऑर्डर आगे प्लेस करना होगा। सारा जो फ्रेंचाइजी के माध्यम से एक सिस्टम बनता है उसका बनेगा, उसको बहुत चिंता करने की जरूरत नहीं है। तो ऐसा जो नौजवान है जो पंद्रह हजार रुपया शुरू में छह महीने तक नहीं पहुंच सकता, तो उसको ये विचार है कि हम तीन हजार रुपया महीने तक, यानी पंद्रह हजार पहुंचाने के लिए उसको कंपनसेट करना पड़ेगा छह महीने के लिए, वो भी करेंगे। बारह हजार से नीचे है तो पूरा तीन हजार मिलेगा, तेरह हजार पहुंच गया तो दो हजार और मिलेगा, चौदह हजार पहुंच गया तो हजार और मिलेगा, पंद्रह हजार पूरा करेंगे, पंद्रह हजार से ऊपर उसकी मेहनत है। तो इस प्रकार से गारंटेड उसको आय हो जाए पंद्रह हजार की। तो ये हमने एक प्रावधान सब किया है, डिटेल सारी आपको बता दी गई है। अभी आज से पोर्टल जो चालू किया, इस पर अप्लाई लोग कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन के बाद जो उसकी प्रोसेस होती है, उस प्रोसेस को उसका इंटरव्यू किया जाएगा, उसके सारे डॉक्यूमेंट्स लिए जाएंगे, फिर उसके अलॉट किया जाएगा। तो आने वाले दो महीने में, आज दो तारीख है ना, दो अगस्त, दो महीने यानी दो अक्टूबर, दो अक्टूबर तक ऐसा टारगेट है कि पहले सौ जो स्टोर हैं वो खोल दिए जाएंगे। पहले सौ स्टोर का टारगेट दो अक्टूबर।
और आप हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल को सुन रहे थे, जिन्होंने साफ तौर पर बेरोजगार युवाओं को रोजगार देने के ओर ज्यादा ध्यान दिया है और ऐसे में हर हित हरियाणा एग्रो स्टोर का शुभारंभ भी उन्होंने किया, जहां हर उस युवा को रोजगार दिया जाएगा जो कि अभी बेरोजगार है और साथ ही बेरोजगारी को पूरी तरह से खत्म करने का एक छोटा सा प्रयास मुख्यमंत्री की ओर से किया गया।